हाई फ्रेंट्स आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ यूटूब ने मेरे एक बहुत ही ट्रेंडिंग वीडियो को रिमूफ कर दिया है और मुझे जहां तक जानकारी है जो वीडियो मैंने बनाया था उसमें मुझे नहीं लगता है किसी तरह की कोई गलत तो इस वीडियो को 5700 PLUS views आने के बाद और करीब करीब उसको बारा दिन हो गये तो बारोए दिन में उस वीडियो को YouTube ने रिमूफ कर दिया है और रिमूफ करने के बाद मुझे जो मेल आया है और मेल आने के बाद उस पर जो वी चीजह लिखी हुई थी YT इस्टूडियो प से यहाँ पे वीडियो को रिमूफ किया गया है और क्या ऐसा रीजन है तो आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ कि क्या ऐसी जानकारियां थी जो मुझे नहीं पता थी तो अगर आप भी एक यूटूबर हैं तो आज के ये वीडियो ज़रू देखना चाहिए और जब वीडियो रिमूफ कर दिया गया और रिमूफ कर दिया गया तो वहाँ पे किसी तरह कोई स्ट्राइक नहीं दिया गया है मेरे इस चैनल पर और यूटूब ने उस वीडियो के नीचे ये भी लिखा है कि ये कोई तरह के स्ट्राइक नहीं है सिर्फ और सिर्फ बिल्कुल जुड़ा हुआ था FSAI registration को किस तरह से online करना है किस तरह से MV में FSAI registration online fill up करने का जो form होता है उस पे आप क्या क्या चीज़े fill up करेंगे कैसे fill up करेंगे उससे related वो वीडियो था और side screen ने आप देख सकेंगे उसका thumbnail और ये मेरा thumbnail था और इस thumbnail के कारण काफी अच्छी जानकरिया लोगों तक पहुँच भी रही थी और बहुती अच्छा views भी आ रहा था उस पे लेकिन अचानक से 11 दिन उस वीडियो को हटा दिया गया और YouTube ने उस पे जो जानकरी बताई है और सबसे पहले उसको बताने से पहले मैं आपको अपना स्क्रीन दिखाना चाहूंगा वाइटी स्टुडियो का और आपको वह चीज मैं दिखाना चाहूंगा पढ़के भी बताना चाहूंगा कि क्या ऐसी चीजे हुई है और यहां पे आपको साइड में आपको मेरा वाइटी स्टुडियो दिख जाएगा और यह मेरा वाइटी स्टुडियो है और इसको मैं ओपेन कर रहा हूं और ओपेन करने के बाद आपको मेरा चैनल जो है जिसका नाम ग्रोवित दीता है कंटेंट में जा रहा हूं यहां पर कंटेंट में जाने के बाद आपको मैं नीचे स्क्रॉल कर रहा हूं और नीचे में देख रहा है आपको कि यह वो वीडियो था FSSAI License Registration Online Process, FSSAI Registration Process और FSSAI License 2023 इनाइमबे Visibility में आप देखेंगे इसको Remove कर दिया गया है, Monetization Ineligible कर दिया गया है Restrictions में आप यहां पे देखेंगे, Terms and Policies को लेकर के कुछ इसू हुआ था इस पे और यहां पे और आगे अगर बात करें, View More के अगर जाकर के क्लिक करते हैं तो यहां पे दिया गया है Take Action और मुझे अपील करने का भी option मिला था और मैंने कल ही YouTube पे अपील भी किया है और अपील करने के बाद मैंने सारे content को देखा देखने के बाद मैंने यह अपील भी किया था कि मेरा वीडियो जो है YouTube Community Guideline के खिलाप नहीं है और मैंने अपील किया और अपील करने के बाद 10 मिनट के बाद ही मुझे message भी आ गया था और यहां पे आपको दिखाएंगे कि Take Action में जाने के बाद आपको यहां दिख जाएगा कि क्या YouTube ने मुझे reply किया है और यहां पे आपको वो reply भी दिखेगा और आप यहां पे साब तर पे देख सकते हैं जो मैंने अपील किया था वो अपील अंसक्सेस्फुल हो गया है और यहां पे क्या लिखा हुए इसको मैं थोड़ा सा पढ़कर के भी बताना चाहूंगा We have looked at your content again carefully and have confirmed that it violates community guidelines It will not be available on YouTube. We know it may be disappointing but it is important that we keep the YouTube community protected और यह मुझे reply आया है मेरे मेल पे भी आया था और मेरे वाइटी स्टूडियो पर भी यह reply आपको देखने मिल रहा है तो यह वीडियो था जिसको मैंने बनाया था और बारा दिन के भीतर बारवा जो दिन था उस दिन यह वीडियो मेरा remove कर दिया गया है और मैंने फिर से एक वीडियो जो कहीं दूसरे जगा अप्लोड किया था फिर से मैंने इसको अप्लोड करने के बाद उस जगा जो information जो मुझे बताया गया था क्या गलती थी उसको फिर से मैंने blur किया है और blur करने के बाद मैंने फिर से उस वीडियो को पब्लिक किया है और आप यहाँ पर टॉप में देख सकते हैं वो वीडियो है लेकिन यहाँ पर एक चीज बताना चाहेंगे कि जो गलती हुई है मुझसे वो गलती क्या थी और यहाँ पर काफी सारे गाइडलाइन्स को जानने के बाद पढ़ने के बाद जैसा कि यूटूब का अपना कम्यूटी गाइडलाइन है और गाइडलाइन क्या बताता है जैसे कि कोई तरह का सेक्शुल आपको वीडियो नहीं डाल सकते हैं या फिर किसी को एव्यूज कर रहे हैं तो उस तरह की वीडियो को आप सेर नहीं कर सकते हैं या फिर आप तो यहाँ पर दिखाते हैं कोई भी कंटेंट को अगर आपने किसी का लिया है तो उस पर आप अपना कोई क्रियेटिविटी अगर सो नहीं किये हैं इस तरह के वीडियो को आपको नहीं डालना है यह तोटली चीजे रिमूब हो जाती है कभी-कभी क्या होता है कि इस्ट्राइक भी आता है और इस्ट्राइक के अगर आता है आपके यूट्यूब चैनल पर तीन इस्ट्राइक लगाता है अगर आपके चैनल पर अगर आजाते है उसके ठीक 90 दिन के बादी वो हटेगा और अगर 90 दिन के भीतर अगर आपने फिर से कोई policy का उलंगन कर लिया है और दूसरा strike आ गया और उसी duration में तीसरा आ गया तो channel पूरी तरह से totally delete हो जाता है और इस मामले में YouTube काफी strict है और YouTube का जो community guidelines के जो rules है ना वो काफी strict है लेकिन अब मैं यहाँ पे जो बता रहा हूँ यहाँ पे कि मेरे channel का ऐसा कुछ भी नहीं था लेकिन एक जानकरी जो फिसाई registration में होता क्या है कि जब आप form को fill up करते हैं तो उस पे आपको personal details देना होता है तो मैंने जैसा कि वीडियो में बताया था कि गीता का personal details में fill up कर रहा था गीता अलड़ी इस business में registered है अमवे में तो उसका जो फैसाई का registration था उस process को मैंने live share किया था और वहाँ पे किया था कि सारे चीजों को मैंने blur कर दिया था लेकिन थोड़ा वीडियो जो साथ मिनट का एक वीडियो था साथ मिनट पे जो वीडियो आ रहा था ना वहाँ पे जो सो कर रहा था मेरे वीडियो के screen पे तो वहाँ पे क्या है कि उसका नाम fan card number और personal details में address वगेरा सारी चीजों को वह आप blur कर दें तो यह जानकारी मुझे नहीं थी और यह जानकारी के कारण मैंने उस वीडियो को वहाँ पे दिखाया भी था और पूरा detail शेयर भी किया था लेकिन कुछी जो को मैंने blur कर भी देया था लेकिन मुझे आगे भी blur कर देना चाहिए था लेकिन जब यह वीडियो रिमूब हो गया है मैंने जब अपील किया है अपील करने के बाद वहाँ पर यह साब तोर पर लिखा हुआ है और जो वीडियो मुझे यीटूब ने भेजा था कम्यूनिटी गाइडलाइन्स का उस वीडियो में यह बताया गया है कि कोई तरह का harassment या कोई तरह का abusive या फिर किसी तरह का दूसरे का content अगर आप बिना कोई creative का डालते हैं इसके अलावे अगर आप personal information की जानकरी directly आप अगर यीटूब पे share करते हैं तो यह बिलकुल खिलाफ है यीटूब guidelines के खिलाफ है तो यह जानकरी मैंने यीटूब पे दी है और देने के बाद मुझे पता चला क कि यह जानकरियां सही नहीं है अगर आप यह जानकरी देते भी हैं तो आप उस जानकरी को show में मत दिखाएं कि वो साफ साफ नहीं दिखे आप उसको blur कर दीजिए मैंने यह तब जाना जब मेरा video remove हो गया तो my dear friends इस video को बनाने का purpose सिफ यह है कि अगर आप भी एक YouTuber हैं आप YouTube पे grow करना चाते हैं तो गलतियां अलड़ी होती है इंसान से ही गलती होती है लेकिन सबसे अच्छी बात है कि मैंने YouTube का कोई policy का उलंगन नहीं किया है कोई community guideline का उलंगन नहीं किया है और उस mail पे और जो मुझे YouTube ने message किया है मेरे Y2E studio पे क्योंकि मैंने appeal कर लिया था और appeal क तो मैंने भेज दिया था कि मुझे बिल्कुल भरोसा था कि मैंने कोई गलती नहीं किया है लेकिन मैंने appeal कर दिया लेकिन अगर अपील नहीं किया रहता ना तो मैं आपको वो भी दिखाता कि क्या YouTube ने भेजा है और यह कोई को आप हाईलाइट करके अपने YouTube वीडियो पे शेयर ना करें अगर आप शेयर करते भी हैं तो उसको ब्लर कर दीजिए उस पोर्शन को टुटली ब्लर कर दीजिए ताकि वह वहां नहीं दीखे तो आप वहां पर बता सकते हैं बोल सकते हैं परसनल डीटेल्स को अगर आप फि कुछ गल्तियां हो जाती हैं लेकिन इस वीडियो को बनाने का परपस यह है कि आप भी अगर इस तरह के चीज़ों को शेयर करना चाहते हैं या करने के बारे में सोच रहे हैं तो मैडिया फ्रेंड्स सबसे अच्छी बात यह है कि आप अगर परसनल डीटेल्स अगर शेयर क आप देखें और देखने के बार्द भी सीख सकते हैं और ऐसी गल्ति आप ना करें अपनी endeavor पर या फिर वीडियो में इस तरह के information कुर मैंने शेयर किया है और उमिद करते हैं कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो comment करके जरूर बताएं और YouTube का community guideline जरूर फॉलो करें, अगर आपका monetization issue है या फिर किसी कारण से आपका video remove कर दिया गया है तो आप किस तरह से appeal कर सकते हैं, appeal के लिए भी आपको क्या content लिखना है उसके बारे में भी आप अगर जानना चाहते हैं तो comment करके जरूर बताएं मैं उस content को भी वीडियो के माध्यम से share कर दूँगा और मैंने वो appeal किया है और देन देर मैंने किया जब मुझे mail कर दिया गया था या YT studio पे मुझे message आया तो मैंने वो appeal किया, appeal करने के बाद मेरा वो appeal reject कर दिया गया और मैंने आपको वो appeal भी दिखाया है कि YouTube ने मुझे क्या reply किया है और सही मायने में मैं बहुत ही जदा disappointment हूँ क्योंकि वो वीडियो कोई भी वीडियो हो वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है लेकिन कुछ गल्तियां जो होती है जानकारी में नहीं रहती है तो वो वीडियो remove कर दिया जाता है और जब वीडियो remove हो जाता है ना तो सबसे important बात है, तकलीफ तो मुझे हो ही रही है, लेकिन सबसे important बात है कि आप उस गलती से सीख रहे हैं, क्या, सीखना जरूरी है, ताकि ये दुबारा repeat ना हो, और इस वीडियो के मादम से आप लोग भी इस तरह की गलतिया ना करें, और मैं सबसे एक आना चाहूंगो, चैनल का और आप नए है, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, और कमेंट करके जरूर बताएं, कि इस तरह की चीजे क्या आपने भी अपने येट्यूब पे फेस किया है, तो जरूर कमेंट करें, और अगर ये informative लगी है, तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, जय हीन, जय धारत!